Hello guys, welcome back to PG Excellence classes. So guys यार आज हम ये पांच क्वेश्चन करने वाले हैं इंपॉर्टेंट class 10 maths के, बोर्ड के एस्पेक्ट से बहुत इंपॉर्टेंट है, डिफरेंट चैप्टर्स के एपी के हैं, इसमें क्वाड्रेटिक का है और आपका ट्रिग्नोमेट्री के क्वेश्चन है, ठीक है। और जो सीरीज चल रही है अपनी, रोज दो से तीन क्वेश्चन अपलोड होते हैं क्लास ट्वेल्थ और class 10 maths के शॉर्ट्स। शॉर्ट्स का ये फायदा है कि आप लेस टाइम में ज़्यादा क्वेश्चंस कर सकते हो, आपकी स्पीड बढ़ेगी और पेपर छूटेगा नहीं आपका कभी भी, ठीक है। तो गाइस शुरू करते हैं हम आज अपना वीडियो। इस फर्स्ट क्वेश्चन दिया है, the first term and the last term of an AP are 10 361 respectively, if its common difference is 9, find the number of terms. तो यार हमसे पूछा है, सीधी भाषा में बोले तो n और एस एन, n जो भी आएगा उसका एस एन पूछा है, सम ऑफ उतना टर्म्स, ठीक है। तो अब हमें क्या दिया है, हम गिवन पे आते हैं। फर्स्ट टर्म दी है ए 10, लास्ट टर्म दी है हमें 361, ठीक है, या फिर इसको एल भी लिख सकते हैं लास्ट टर्म, ठीक है। हमसे एन पूछा है, हमें एक फॉर्मूला पता है A N equal to A plus N minus one D, ये सब कुछ करेगा फॉर्मूला, ठीक है। ए एन कितना है 361, ए कितना है 10, एन कितना है पता नहीं, यही फाइंड करना है। डी कितना है, अब देखो डी कैसे निकलेगा, अच्छा डी भी दिया है तो डी इक्वल टू 9, ठीक है, डी 9 है, करो solve. 361 minus 10 equal to n minus one nine, three sixty one minus ten three fifty one divide by nine equal to n minus one, तो ये क्या हो गया, तो ये आ जाएगा आपका 39, तो और यहाँ से प्लस वन आ जाएगा, तो एन की वैल्यू हमारी कितनी हो जाएगी 40। तो देखो अपना एन निकल गया अभी तक, अब हमें एस एन निकालना है। चलो अब एस एन निकालते हैं। एस एन मतलब अब हमें एस फोर्टी निकालना है कैसे ना कैसे, ठीक है, एस फोर्टी निकालना है अब हमें। हमारा एन कितना आया था, 40 आया था जो हमने अभी निकाला था, ठीक है। तो अब देखो एस फोर्टी क्या होगा, एन बाई टू, सम का फॉर्मूला होता है two A plus N minus one D, ठीक है। तो एन कितना है 40, टू इंटू ए टेन है प्लस एन फोर्टी है, forty minus one into nine, ठीक है। ये हो गया twenty, twenty plus thirty nine into nine three fifty one, ठीक है। तो ये हो गया ट्वेंटी इंटू थ्री सेवेंटी वन, ये आ गया आपका टू फोर्टीन सेवन। तो ये अपना आंसर हो जाएगा। जो एस फोर्टी टर्म होगी वो क्या होगी, सेवन फोर टू जीरो। तो पहला क्वेश्चन अपना यहाँ पे खत्म हो गया। तो चलिए दूसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं आप।
तो गाइस सेकंड क्वेश्चन है, एक मोटर बोट है जिसकी स्पीड 24 किलोमीटर पर आवर है इन वाटर में, टेक्स वन आवर मोर, वो एक घंटा ज़्यादा लेती है अप स्ट्रीम जाने में as comparison to down stream. तो यार ऑब्वियस सी बात है, एक बोट है वो अप स्ट्रीम जा रही है, मतलब जो बहाव है पानी का उसका उल्टा जा रही है, तो क्या होगा, स्पीड तो ऑब्वियसली कम होगी, ठीक है। और अगर वो डाउन स्ट्रीम पानी के बहाव के साथ जा रही है तो वो आसानी से चली जाएगी। अप स्ट्रीम में स्पीड माइनस रहेगी, डाउन स्ट्रीम में स्पीड प्लस रहेगी। नेक्स्ट है हमारा, अब हमें पूछा है स्पीड ऑफ स्ट्रीम, तो हम मान लेते हैं let speed of stream equal to x, ठीक है, स्ट्रीम की स्पीड हमने ले ली एक्स। तो देखो अप स्ट्रीम में क्या हो जाएगी बोट की स्पीड, अप स्ट्रीम में बोट की स्पीड क्या होगी, अप स्ट्रीम कितनी है बोट की स्पीड 24 किलोमीटर है, लेकिन अप है मतलब स्ट्रीम की स्पीड माइनस हो जाएगी क्योंकि बहाव के उल्टा जा रहे हैं। और डाउन स्ट्रीम में क्या हो जाएगी स्पीड प्लस हो जाएगी क्योंकि बहाव के साथ जा रहे हैं, ठीक है। अब हमसे पूछा है according to question, according to question क्या रहेगा कि वो बोट है एक घंटा ज़्यादा लेती है, ठीक है, एक घंटा ज़्यादा लेती है किसमें, to go 32 kilometre up stream, मतलब 32 kilometre up stream. Time equal to distance upon speed होता है, ठीक है। डिस्टेंस कितना है 32, स्पीड कितनी है 24 minus x. Go 32 kilometre up stream then to down stream, मतलब इसी डिस्टेंस को अगर वो डाउन स्ट्रीम में पार करता है तो अप स्ट्रीम में जाने में सेम डिस्टेंस उसे एक घंटा ज़्यादा लगता है। तो बन गया अपना ये क्वेश्चन, ठीक है, अपना फॉर्मूला आ गया। तो आओ इसे सॉल्व कर लेते हैं। अब तो हम ऐसे लिख सकते हैं 32 24 minus x minus 32 24 plus x equal to one. तो ये हो जाएगा, नीचे एलसीएम आ जाएगा 24 का स्क्वायर माइनस एक्स का स्क्वायर, ये आ जाएगा 24 plus x minus 32 24 minus x equal to one, ठीक है। ये हमारा आ गया था two x divide by five seventy six minus x square equal to one by thirty two. इसको अगर सॉल्व करेंगे तो क्या इक्वेशन आएगी हमारी, x square plus sixty four x minus five seventy six equal to zero. चलो इसे सॉल्व करते हैं अब। ये seventy two minus eight minus five seventy six equal to zero. देखो सेवेंटी टू माइनस एट क्या हो जाएगा, सिक्सटी फोर हो जाएगा, और सेवेंटी टू इंटू एट करेंगे तो फाइव सेवेंटी सिक्स से प्रैक्टिस करो यार, ये तो अपने आप आ जाएगा, ठीक है। X square plus seventy two x minus eight x minus five seventy six equal to zero, ठीक है।
तो ये हो जाएगा x, x plus seventy two eight, x plus seventy two, तो x तो माइनस सेवेंटी टू हो जाएगा, x हो जाएगा एट, तो माइनस सेवेंटी टू तो नेग्लेक्ट हो जाएगा क्योंकि माइनस में हो नहीं सकता। और तो स्पीड ऑफ स्ट्रीम क्या आ जाएगी, स्पीड ऑफ स्ट्रीम आ जाएगी अपनी एट किलोमीटर पर आवर, ठीक है, स्पीड ऑफ स्ट्रीम आ जाएगी अपनी एट किलोमीटर पर आवर। तो यार सेकंड क्वेश्चन भी अपना हो गया। चलिए थर्ड क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो थर्ड क्वेश्चन अपना रहने वाला है ट्रिग्नोमेट्री से। हमें ये एल एच एस है आर एच एस है, हमें आर एच एस प्रूव करना है, ठीक है। तो अपन एल एच एस ले लेते हैं। एल एच एस ये देखो क्या है, cosec A divide by cosec A minus one plus cosec A divide by cosec A plus one. तो अपन क्या करते हैं, एलसीएम ले लेते हैं, तो हो जाएगा cosec square A minus one, ठीक है, A square minus B square की आइडेंटिटी लग रही है। यहाँ पे कॉसेक ए माइनस वन है, यहाँ पे कॉसेक ए प्लस वन है, तो ऊपर cosec A plus one plus cosec A cosec A minus one, ठीक है, इतना आ जाएगा। तो ऊपर क्या आएगा, cosecant square A plus cosec A plus cosecant square A minus cosec A, ठीक है। तो देखो कुछ कैंसिल हो रहा है, हाँ ये कैंसिल हो रहा है, divide by cosecant square A minus one, ठीक है। ऊपर बच गया two cosecant square A divide by cosecant square A minus one, ठीक है। तो अभी तक हमने क्या किया है, बस एलसीएम लिया है और ऊपर नीचे कट की है जो वैल्यूज कट हो रही है। अब देखो ये कोई आइडेंटिटी बना रही है, जी हाँ ये आइडेंटिटी बना रहा है टू, ये हो गया कॉट स्क्वायर ए, ठीक है। तो अब चेंज करो, टू कॉसिकेंट स्क्वायर ए क्या होता है, one by sine square A, cot का क्या होगा, cosecant square A divide by sine square A, इससे ये कट गया तो क्या बचा टू इंटू, ये बचा two upon cos square A, जो कि क्या होता है टू सिकेंट स्क्वायर ए। तो हमने ये आर एच एस प्रूफ कर दिया, ये देखो ये वाली चीज प्रूफ हो गई, हाँ जी। तो यार बहुत ही आसान क्वेश्चन था, इसे कर लेना चाहिए, ठीक है। फोर्थ क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो गाइस फोर्थ क्वेश्चन बोल रहा है कि sum of first fourteen terms of an AP is one zero five zero, ठीक है। एस फोर्टीन दिया है one zero five zero, first term दी है ten, D equal to this, A twenty, ठीक है, और ट्वेंटी टर्म दिया है, हमें निकालना है, तो डी निकालो और ट्वेंटी टर्म निकालो। सबसे पहले जो दिया है उसका यूज करते हैं, एस फोर्टीन, एस फोर्टीन क्या हो जाएगा, N by two, two A, चलो पहले फॉर्मूला लिख देते हैं, N by two, two A plus N minus one D, ठीक है। एन बाई टू, एन कितना है फोर्टीन, ए कितना है टेन, तो two into ten twenty plus N कितना है फोर्टीन, फोर्टीन माइनस वन थर्टीन हो जाएगा। डी हमें निकालना है और एस फोर्टीन कितना दिया है वन जीरो फाइव जीरो। चलो इसे कैंसिल करो, one zero five zero into two divide by fourteen equal to twenty plus thirteen D, ठीक है। टू सेवन जा फोर्टीन, टू वन जा टू, सेवन वन जा सेवन, सेवन फाइव थर्टी फाइव, तो ये हो गया thirteen D equal to one fifty minus twenty one thirty, तो डी आ गया आपका टेन। चलो डी टेन आ गया, तो अब हमें क्या निकालना है, ए ट्वेंटी निकालना है। अब तो सब सिंपल हो गया, ए ट्वेंटी क्या हो जाएगा, A plus nineteen D, A कितना है टेन, नाइनटीन नाइनटीन है, डी कितना है टेन, तो आ गया टेन प्लस वन नाइन्टी, तो ये आ गया टू हंड्रेड। तो जो अपनी ए ट्वेंटी टर्म होगी वो कितनी आ गई हमारी, वो आ गई टू हंड्रेड। सिंपल था ना, एन डी निकाला, सम दिया है, उसमें से ए ट्वेंटी निकाले। तो गाइज यही था अपना फोर्थ क्वेश्चन। चलिए फिफ्थ क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Guys fifth and last question है इस वीडियो का। ए दिया है फाइव, लास्ट टर्म दिया है forty five, sum of last term दिया है फोर हंड्रेड, ठीक है। एन टर्म्स मतलब नंबर ऑफ टर्म्स का कॉमन डिफरेंस निकालना है। तो यार सबसे पहले दिया है S N equal to four hundred. S N का फॉर्मूला क्या होता है, देखो एस एन के दो फॉर्मूले होते हैं, जब तो लास्ट टर्म दी होती है तब हम क्या फॉर्मूला लगाते हैं, N by two A plus L, ठीक है। ये लास्ट टर्म दी होती है तब लगाते हैं, ठीक है, क्योंकि इससे थोड़ी कैलकुलेशंस इजी हो जाती है, ठीक है। तो एन बाई टू, ए कितना है फाइव, लास्ट टर्म कितनी है forty five, equal to four hundred, N by two, ये हो गया फिफ्टी, ये हो गया फोर हंड्रेड, तो एन कितना हो गया four hundred into two divide by fifty, N आ गया सिक्सटीन, ठीक है। एन कितना आ गया अपना सिक्सटीन आ गया। अब हमसे क्या पूछा है नेक्स्ट, डी निकालना है। तो डी कैसे निकलेगा, A N equal to A plus N minus one D. A N कितना है फोर्टी फाइव, ए कितना है फाइव, एन कितना है sixteen minus one, minus one फॉर्मूले में है, डी निकालना है, ये हो जाएगा forty equal to fifteen D. This implies D equal to forty by fifteen, five eight जा फोर्टी, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, तो डी आ गया अपना एट बाई थ्री। है ना इजी क्वेश्चन, बस कुछ नहीं है यार, कॉन्सेप्ट को देखना है, जो दिया है ना गिवन उसी में से डिराइव करने का सोचना है। बाद वीडियो यहाँ पे खत्म होता है। पांच क्वेश्चन हैं अपने इंपॉर्टेंट, अच्छे से कर लेना, और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आएंगे आगे, ठीक है गाइस। और रोज एवरी डे तीन या चार क्वेश्चन पोस्ट होते हैं। शॉर्ट्स के अभी बताया था मैंने, शॉर्ट्स का क्या फ़ायदा है कि आपकी स्पीड अच्छी होती है, आप लेस देन वन मिनट में क्वेश्चंस को कर सकते हैं। टेंथ और ट्वेल्थ दोनों के पोस्ट होते हैं, ठीक है guys. Thank you guys for available time, have a good day.